Rishabh pant की तबाही, shubman gill का तूफान, भारतीय शेरों ने दोहरे शतक से मचाया कोहराम। कांपते हुए मैदान से निकली bangladesh की टीम, अश्विन ने फिर रचा इतिहास। पहले बल्ले के सामने की पूजा, फिर Rishabh pant ने bangladesh को कूटा, shubman gill ने भी ठोका तूफानी शतक। पहले टेस्ट में तीसरे दिन ही जीता हिंदुस्तान। हवा में उड़े जायसवाल, हवा में ही लगाई चीते जैसी छलांग, फिर पकड़ा असंभव कैच, दंग रह गए रोहित और विराट। gautom gambhir ने खड़े होकर दी सलामी। चेन्नई का चेपॉक स्टेडियम Rishabh pant और shubman gill के नारों से गूंजता रहा। भारत के दोनों शेरों ने शतक जड़कर bangladesh के घमंड को मिट्टी में मिला दिया और तीसरे दिन ही भारत की जीत का परचम लहरा दिया। बल्लेबाजी के बाद अश्विन ने गेंदबाजी से ऐसा कोहराम मचाया, bangladesh की पूरी टीम घुटनों पर सरेंडर करती चली गई। पहले आपको 30 सेकंड में तीसरे दिन के खेल की कहानी दिखाते हैं, इसके बाद जायसवाल का वो कैच दिखाएंगे जिसे देखकर gautom gambhir भी सम्मान में तालियां बजाने लगे। जब तीसरे दिन का खेल शुरू हुआ, shubman gill और Rishabh pant दोनों क्रीज पर खड़े थे। एक तरफ से पंत गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते रहे, दूसरी तरफ से shubman gill दीवार बनकर शतक के करीब पहुंच गए। अंत में दोनों ने शतक जड़ दिए। Rishabh pant ने 109 रनों की शानदार पारी खेली और 4 छक्के 13 चौके लगाकर Rishabh pant आउट हो गए। लेकिन shubman gill क्रीज पर दीवार बनकर अभी भी खड़े थे। गिल के साथ केएल राहुल भी मैदान में डटे हुए थे। गिल ने भी अपना शतक पूरा किया और नाबाद 119 रनों की पारी खेली, 4 छक्के और 10 चौके लगाए। केएल राहुल ने भी नाबाद 20 रन बना दिए थे। इसके बाद कप्तान RohitSharma ने अपनी पारी घोषित करने का ऐलान कर दिया। दूसरी पारी में TeamIndia ने bangladesh के सामने 515 रनों का पहाड़ जैसा टारगेट खड़ा कर दिया था। अब आखिरी पारी में बल्लेबाजी के लिए मैदान में आती है bangladesh की टीम। ओपनिंग जोड़ी ने bangladesh को शानदार शुरुआत दिलाई थी, लेकिन इसके बाद बुमराह ने जाकिर हसन को 33 रन के निजी स्कोर पर पवेलियन लौटा दिया। इसके बाद अश्विन की फिरकी ने कोहराम मचाया और 3 बल्लेबाजों को पवेलियन लौटाया। सबसे पहले सादमान इस्लाम को अश्विन ने 35 रन के स्कोर पर आउट किया। इसके बाद मोमिनुल हक को अश्विन ने बोल्ड कर दिया। मुशफिकुर रहमान भी 13 रन बनाकर अश्विन का ही शिकार बन गए। हालांकि एक छोर पर अभी भी कप्तान नजमुल हसन शंटो खड़े हुए हैं और नाबाद 51 रनों की पारी खेल चुके हैं। दूसरे छोर पर शाकिब उल हसन हैं, यानी bangladesh के 158 रन पर 4 विकेट गिर चुके हैं और bangladesh को जीत के लिए अभी भी 357 रन की जरूरत है। भारत जीत से सिर्फ 6 विकेट दूर है। तीसरे दिन स्पिन गेंदबाजी के जाल में bangladesh की टीम फंसती चली गई। चौथे दिन भारत अब आसानी से इस मैच को जीत लेगा। bangladesh के कप्तान ने Rishabh pant का आसान सा कैच छोड़ा था। इसके बाद पंत ने शतक जड़ा। मैच के बाद बांग्लादेशी खिलाड़ी आपस में भी बहस करते दिखाई दिए। यानी 5 दिन पहले जो bangladesh भारत को देखने की चेतावनी दे रही थी, वही bangladesh आज घुटनों पर सरेंडर कर गई। पूरी टीम के हौसले ध्वस्त हो गए। आज yashasvi jaiswal ने भी पूरी दुनिया को दंग कर दिया। bangladesh की दूसरी पारी के सत्रह ओवर में गेंद जाकिर हसन के बल्ले का किनारा लेकर बाईं ओर गई थी। यहां खड़े yashasvi jaiswal ने ड्राइव लगाते हुए एक हाथ से कैच पकड़ लिया। जायसवाल के ड्राइव देखकर रोहित विराट हैरान थे और shubman gill दंग रह गए। खैर, पहले टेस्ट में भारत की जीत लगभग तय हो चुकी है और इस जीत के हीरो अश्विन, जडेजा, shubman gill और Rishabh pant बन गए हैं, जबकि रोहित और विराट की जोड़ी दोनों पारियों में फ्लॉप रही है। पंत और shubman gill के आज के शतक पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके बताइए। वीडियो को दोस्तों तक।